हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल easy method में। आप सब कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। ये छोटे छोटे पीस मैंने सूट स्टिच किया था, उसमें से बच गए थे। ये दो सेम साइज़ के मैंने पीस लिए हैं। इस साइड से सेवन इंच है और इस साइड से थर्टीन इंच है। ये दो पीस सेम साइज़ के हैं। पॉकेट बनाने के लिए ये एक और कपड़े का पीस लिया है। इस साइड से सेवन इंच है और इस साइड से नाइन पॉइंट फाइव इंच है। और ये नीचे लगाने के लिए लाइनिंग का पीस लिया है। और देखिए इस तरीके से जिप लेनी है। जिप को देखिए इस तरीके से रखना है। जिप की सीधी साइड नीचे वाली साइड आएगी और इसके ऊपर ये लाइनिंग का पीस रखना है और सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद लाइनिंग को देखिए दूसरी साइड टर्न करना है और इसके ऊपर टॉप सिलाई लगानी है। इस तरीके से जिप वाली साइड के रफ एजेस फिनिश हो जाएंगे। अब देखिए दूसरी साइड जिप के लिए इस तरीके से एक और कपड़े का पीस लेना है 1.5 इंच का और इस तरीके से रखना है और सिलाई लगानी है। ये देखिए इस तरीके से रखकर सिलाई लगा दें और देखिए इस तरीके से फिर से कपड़े को फोल्ड करना है और ये पाइपिंग से ये साइड फिनिश करनी है। ये देखिए इस तरीके से ये पाइपिंग से फिनिश हो जाएगी। ये देखिए इस तरीके से जिप बन के तैयार हो गया है। जिप थोड़ी एक्स्ट्रा थी उसको मैंने कट कर दिया है। अब जो पहले पीस लिए थे देखिए एक पीस के ऊपर इस तरीके से रखना है और चारों साइड सिलाई लगानी है। ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। ये देखिए पॉकेट बन के तैयार हो गई है। इस तरीके से ये पॉकेट बन जाएगी। और ये दो और मैंने पीस लिए हैं फ्लैप बनाने के लिए। इस साइड से सिक्स इंच है और इस साइड से नाइन पॉइंट फाइव इंच है। ये देखिए नाइन पॉइंट फाइव इंच की साइड से इस तरीके से डबल फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई लगानी है। ये देखिए दो पीस मैंने ये तैयार कर दिए हैं। अब देखिए इस तरीके से फोल्ड करें और इस पीस के सेंटर में इस तरीके से रख दें और दूसरे पीस को इस पीस के ऊपर देखिए इस तरीके से सेंटर में रख दें फोल्ड करके। ये देखिए इस तरीके से रखना है। इसके ऊपर मैं अभी पिन लगा देती हूँ और इसके ऊपर लगाने के लिए सेम साइज़ के दो और पीस लिए हैं। ये देखिए इस तरीके से सेम साइज़ के ये पीस लिए हैं और इस साइड सिलाई लगानी है। ये देखिए इस साइड सिलाई लगा दें। ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। तो इस तरीके से ये देखिए बन के तैयार हो गया है।
अब देखिए इस तरीके से एक पीस को उठाना है और दूसरे पीस के ऊपर रखना है। ये देखिए इस तरीके से सेट करके रख दें। अब देखिए जो लाइनिंग वाला पीस है उस साइड से आप थोड़ा सा छोड़ दें, बाकी पूरे में इस तरीके से सिलाई लगा दें। ये देखिए थोड़ा सा हिस्सा इसका छोड़ दें सीधा करने के लिए। ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। अब इसके चारों कॉर्नर तैयार करने हैं। ये देखिए इस तरीके से कॉर्नर रखें और इसके ऊपर निशान लगाएं। जहाँ पर आपका 1.5 इंच आता है उस पर निशान लगा दें। ये देखिए दूसरे कॉर्नर को भी इस तरीके से पकड़ना है और 1.5 इंच पर निशान लगा दें। अभी मैं इसके ऊपर पिन लगा देती हूँ। लाइनिंग वाली साइड भी ये देखिए इस तरीके से करें और इसके ऊपर निशान लगा दें। इसके ऊपर फिर बाद में सिलाई लगानी है। ये चारों कॉर्नर इस तरीके से तैयार करने हैं। मैं इसके ऊपर सिलाई लगा देती हूँ। इस तरीके से ही छोटे-छोटे जो कपड़े के पीस बच जाते हैं उससे काम आने वाली बहुत सुंदर चीज़ तैयार कर सकते हैं। ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। अब मैं इसको सीधा कर लेती हूँ। ये देखिए इस तरीके से सीधा करने के बाद जिस साइड से हमने थोड़ा ओपन छोड़ा था उसके ऊपर देखिए इस तरीके से सिलाई लगाकर जेब बंद कर दें। ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। अब देखिए जो लाइनिंग है उसको इस तरीके से बीच में अच्छे से सेट कर दें। ये देखिए इस तरीके से जेब बन के तैयार हो गया है। अब फ्लैप वाली साइड से निशान लगा लेते हैं। ये देखिए ऊपर वाली साइड से दो इंच छोड़ दें। ये देखिए इस तरीके से, इस तरीके से ये निशान लगाना है और इसके ऊपर नीचे से हाफ इंच का आपने निशान लगाना है। ये देखिए इस तरीके से हाफ इंच का निशान लगा दें और दूसरे फ्लैप को देखिए इस तरीके से रखकर हाथ से प्रेस कर दें तो दूसरे फ्लैप के ऊपर भी ये देखिए निशान आ जाएगा। अब इसके ऊपर सिलाई लगानी है। ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। सिलाई लगाने के बाद इसमें डोरी डालने के लिए ये दो कपड़े के पीस लिए हैं। एक साइड से 1.5 इंच है और दूसरी साइड से 17 इंच है। ये देखिए दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा अंदर वाली साइड कपड़ा फोल्ड करके फिर फोल्ड करके उसके ऊपर सिलाई लगा दें तो डोरी तैयार हो जाएगी। एक स्टेप तैयार करने के लिए ये तीन इंच कपड़े की पट्टी ली है, वो भी देखिए इस तरीके से ये स्ट्रैप तैयार करनी है। ये भी मैं कर लेती हूँ। ये कितनी लंबी तैयार की है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। ये देखिए मैंने ये स्ट्रैप 35 इंच की तैयार की है। आप इसका साइज़ छोटा या बड़ा कर सकते हैं। अब देखिए ये स्ट्रैप इस तरीके से इसके साथ अटैच करनी है। ये देखिए एक कॉर्नर पर इस तरीके से देखिए लगानी है, डबल फोल्ड करें और इसके ऊपर देखिए एक साइड इस तरीके से लगा दें। इसके ऊपर मैं अभी पिन लगा देती हूँ। ये देखिए इस तरीके से सिलाई लगाकर ये अटैच करनी है। दूसरा किनारा देखिए इस तरीके से दूसरी साइड ज्वाइंट करना है। ये देखिए इस तरीके से इसके ऊपर भी मैं पिन लगा देती हूँ। इसके ऊपर आप पक्के से दो या तीन बार अच्छे से सिलाई लगा दें। ये देखिए ये मैंने स्ट्रैप लगा दी है। अब इसमें डोरियाँ डाल लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से सेफ्टी पिन की हेल्प से इसमें डोरी डाल सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से एक साइड से शुरू करें। जिस साइड से आपने डोरी डालनी शुरू की है उस साइड फिर से देखिए इस तरीके से निकालनी है और दूसरी डोरी दूसरे साइड से निकालते हुए इस तरीके से डोरी इसमें डालनी है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना। जो मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जिन्होंने सब्सक्राइब करके रखा उनका मैं दिल से धन्यवाद करती हूँ। ये देखिए इस तरीके से ये डोरियाँ इसके बीच में डालनी है। ये देखिए मैंने दोनों डोरी इसके बीच में डाल दी है। अब देखिए ये डोरियाँ निकाल दी हैं। डोरियाँ अंदर ना चली जाएं उसके लिए देखिए आप सिंपल तरीके से पकड़ते हुए इसके ऊपर नॉट भी लगा सकते हैं। पर मैं इसके ऊपर लगाने के लिए ये देखिए दो कपड़े के पीस लिए हैं, थ्री बाई थ्री इंच के ये दो पीस हैं। इस तरीके से एक किनारे से फोल्ड करना है और डोरियों को देखिए इस तरीके से इसके ऊपर रखना है और इस साइड देखिए सिलाई लगानी है। एक पीस को दूसरी साइड रखना है। ये देखिए इस तरीके से आप रख दें और डोरियों को इसके ऊपर इस तरीके से रखकर इसके ऊपर देखिए इस तरीके से किनारे पर सिलाई लगा दें। ये देखिए मैंने दोनों सिलाई लगा दी हैं। तो ये बहुत सुंदर छोटे छोटे लटकन से बनके तैयार हो गए हैं। ये आप देख सकते हैं कि कितना प्यारा और सुंदर ये bottle cover बनके तैयार हो गया है। वो भी कपड़े के छोटे छोटे जो पीस बच जाते हैं उनसे ही ये बनके तैयार हो गया है। ये bottle cover देखिए एक साइड इसके ये पॉकेट भी है। इसमें हम पैसे रख सकते हैं, मोबाइल फ़ोन रख सकते हैं और देखिए इस तरीके से इसके बीच में बोतल रख सकते हैं। जब भी हम देखिए बाहर जाते हैं पानी की बोतल साथ में लेकर जाते हैं। देखिए अगर बच्चे भी पार्क जाते हैं या खेलने के लिए जाते हैं तो वो पानी की बोतल अपने साथ लेकर जाते हैं। इस तरीके के कवर बनाकर हम पानी की बोतल इसमें रखकर आसानी से लेकर जा सकते हैं। इसमें देखिए पैसे भी रख सकते हैं और साथ में मोबाइल फ़ोन भी इसकी पॉकेट में रख सकते हैं। अगर आपके पास बचे हुए कपड़े हैं तो आप उनसे बना सकते हैं नहीं है तो आप पुराने कपड़े जैसे कुर्ती हो जाती है, बच्चों के कपड़े हो जाते हैं, उससे भी ये कवर बना सकते हैं।